ओम शांति। आज 15 सितंबर 2021 है। योग एक शुद्धिकरण की प्रक्रिया है। आत्मा को पवित्र बनाने का एक सच्चा जो विधि है या मेथड है, वो है योग की शक्ति। मुझे अपने आप को शुद्धिकरण की प्रक्रिया में लाना है तो मुझे अपनी योग की शक्ति को बढ़ाना होगा। तो हम आज ये चेक करें, जब भी मैं योग में बैठूं तो ये लक्ष्य याद रखें अपने मन के अंदर, मैं योग में बैठी हूँ अपने अंदर की आत्मा को पवित्र बनाने के लिए शुद्धिकरण की प्रक्रिया के अंदर बिठा रही हूँ। सुनते हैं आज का Slogan. उमंग उत्साह के पंख सदा साथ हो तो हर कार्य में सफलता सहज मिलती है। मन जब हल्का हो, प्रसन्न हो, खुश हो तो उमंग उत्साह की झलक स्पष्ट रूप से चेहरे पर दिखाई देती है। और खुशी एक ऐसी शक्ति है जिस शक्ति से सकारात्मक ऊर्जा तन और मन में फैल जाती है। और ये ऊर्जा के अंदर इतनी ताकत होती है जो थका हुआ मन और तन दुरुस्त और स्फूर्त हो जाते हैं। इसलिए उमंग उत्साह वाले व्यक्ति के अंदर दुगुनी शक्ति से और दुगुनी स्फूर्ति से हर कार्य कर सकते हैं। इसलिए उमंग उत्साह को सदैव पंखों के साथ तुलना की जाती है। उमंग उत्साह रूपी पंख जब हमारे जीवन में है तो हर कार्य को सहज ही सफलतापूर्वक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उमंग उत्साह माना जब मन हल्का होता है, मन खुश है तो उमंग उत्साह आता है। और मन हल्का होने के कारण से कोई भी कार्य को हम अच्छी तरह से एकाग्र रीति से कर सकते हैं। कोई भी कठिन से कठिन कार्य ही क्यों न हो, उसमें मन क्लीन और क्लियर होने के कारण से मन को फोकस्ड रूप से हम कर सकते हैं और बुद्धि भी स्पष्ट होने के कारण से राइट टाइम पर राइट डिसीजन ले सकते हैं। इसलिए कठिन कार्य को भी सहज ही ख़त्म कर सकते हैं, अर्थात सहज ही पार कर सकते हैं। जिस तरह एक पक्षी जो होता है अपने पंखों के द्वारा ऊंचे पहाड़ या ऊंचे इमारतों को सहज पार कर सकते हैं, उसी प्रकार से उमंग उत्साह का पंख जब व्यक्ति अपने मन के अंदर लगा लेते हैं तो कोई भी कठिन या कोई भी बड़े कार्य को भी, असंभव कार्य को भी सहजता से संभव कर सकते हैं। इसलिए कभी भी मुझे अपने उमंग उत्साह को कम नहीं करना चाहिए। तो सदा उमंग उत्साह बना रहे, इसके लिए मुझे ध्यान रखना होगा मेरा हर संकल्प श्रेष्ठ हो, शुद्ध हो, शक्तिशाली हो। मैं अपने मन को शुद्ध संकल्पों का खुराक देती रहूं, यही मुझे पुरुषार्थ करना होगा ताकि मन सदा हल्का रहे, खुश रहे और सदा उमंग उत्साह में उड़ते रहे। ओम शांति।